मामा के घर है सिनलग्tv 8 मándhonि고 धा cow 10 ये नेक्स्ट मॉर्निंग क्योंकि हम रात को आए थे और अभी हम ositаш भाई के घ आप की खर में तो चले चलते चोटे मामा की घर में यह मेरा चोटे मामा की लर्की नीसा यह अभी ट्यार हो रही है इस्कुल जाने के चलिए मामी और नीशा घर में रहती है मामा जॉब के कारण बाहर रहते तो चलिए देखते हैं यह नीशा भी बीजी है उसको स्कूल जाना है अब शुबा का बज गया आठ पता नहीं मामी कहा है देखते हो अंदर होगा साइद मामी अंदर तो नहीं है तो चलिए चलते बाहर बाहर होंगे नीशा को पूछी तो बोले नहीं उपर भी नहीं है तो चलिए देखते बाहर होंगे कहीं निसा भी बीजी है, क्योंकि उसका बास का टाइम हो गया, कहीं नहीं है मामी, तो चलो इधर उदर घूम के, बहुत सारा पेर लगाई है, देखिए बहुत सारा पेर, मामी का बहुत शौक है, पेर पौदे का, जहीं छोटे से जगा में सब कुछ लगा लिए, चली, दूसरे मामा की घर जाते हैं, देखते हूँ, पालक की पापा पलक लाड़ो सा बुदर ही है, तो ओलो क्या कर रहे हैं, मैं आई थी घूमने इधर, तो मामी से मिलने ही पाए, बाद में मिल लेंगे, तो चली है, देखिए, यहां तो सारा राम जी के भक्त आ गये हैं, लो, यहां बिल्कुल बहुत आवा जा रहा है, चली देखते हैं, यह राम जी के भक्त जब आ जाते हैं, तो बहुत नुकसान करता है, सब का देखिए, किसी का निबू तोर लिया, जिसको हम बता भी बन्हों बोलते हैं, देखिए, तोर के लेकि आया किसी का, तो उही ढू इनको नोटिस मिला था साइद है यहां का कि हम लोग आए मामा के घर तो तुम भी चलो तो यह लोग भी आगे मामा के घर गुमने कैसे बिल्कुल पेर के उपाट टांगे टांगे उस वाले पेर में देखी पीछे तो वहां टांगे हुए हैं कि यह लोग सही में आते हैं तो बहुत बरबाद कर देते सब कुछ बदमासी इतना करते हैं कि मुझे डर भी लगता बहुत तब यह फोटो खीचली इन लोगों का देखिए धारू था किसी के खिर नीशा जा रही है इसकूल यह मुझे बोलके गई कि दिदी रुकिएगा मैं पांच बजे तक बापस आ जाओंगे तब हम वीडियो बनाएंगे तो शायद हम नहीं रूप आएंगे क्योंकि मुझे बापस भी जाना है तो देखिए यहां यह सुबह सुमणी लोग गय थे गंगा मैया के नदी के वहां तो वहां से यह सब उठा के लाए खरीद के कोबी बेंगान आलू यह सब काटा गया मचली के साथ बनेगा तो बस इसमें मसाला डालेंगे मिर्ची जीरा यह सब पिसकी इसमें डाला जाएगा तो यह भावी है भावी खाना बना रही थी तब तक यह लोग पानी लेके आ गये पानी बिलकुल नहीं था और यहां देख करें कि खुली खतम होगा हम खाएंगे तो मैं आ गई ऊपर चाथ पे तो चाथ पर देखें कितना चपूल का पे लगाया तो जल्दी जल्दी हम निकल गए दूसरे मामा के घर के लिए जो हमारा बीजवाला मामा है तो मामा तो रह नहीं थो साल बार होने आया मामा ही गुजर गये है तो मेरा पाँच मामा में तीन files गुजर गए बीमारी में ही उमर हो गया थी इचिट लिए और अभी दो मामा है जो तीसरे नंबर पे है और छोटे मामा दो ही मामा भी है तो चलिए ओही वीजवाला मामा की घर यह उनकी बहुए है और मामी घर पे और दिदी के दो बेटा रहता है इसमें देखी पंचे कई से खरित के लेकर आपनी कई से ओहीं उर्के आया था में पूछ नहीं पाई तो चलिए अभी जल्दी से यहां से निकल जाते हैं तीसरे मामा की घर भी जाना है तो हत में विलकुल टाइम न था क्योंकि साम को यह मैं जाना आए घार घ्र तो इसलिए जल्द जल्द productivity घ्र में घूमने के लिए अभी तो बहुत अच्छा गाड़ी बाड़ी में हो गया तो उसे में जाओ तो अभी इतना मज़ा नहीं आता जितना मज़ा पहले हम छोटे थे तब आता था एही रस्ते से सीधा जाएंगे तो गांगा है ज्यादा दूर नहीं जाना पड़ता पहले वहां ही घर था मामा होक देखे रस्ता बहुत खराबिरोल्स बहुत खराब है यही रस्ता से पहले हम जाते ते गंगा यह जो गाओ है और जहां गंच को बीच में पार यहां तो अभी यह तो टूटके बिल्कुल आगे आ गया सारा गंगा किनारा उन बिल्कुल टूटने लगा है तो देखी सारा हम जब गाव था ना तो देखे गाव लंक तभी उस पार हो गया गांगा इतना आगे आगया गेए घएक कैसे सारा दीरे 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 तूट रहा है ऐसे एतना कासपोल है मुझे बहुत ही अच्छा लगता है जब मैं घर करती हो जरूर में आऊम जान हो मामा की घर तो जरूर आती हूँ आ च कि THIS तो चलिए नाध के त्यार के फिर चलते हैं जल्दी से भास घर क्योग उहां खाना होना खाके मुझे निकलना है तो चलिएमँ भी खानए खाके हम निकल गए घर के लिए फिर मिलेंगे दूसरे ब्लॉग वीडियो में तब तक के लिए बाई